आज का वीडियो Acne Scars के 3rd part के उपर है 1st part में आप लोगों को बताया था कि Acne Scars 3 types की होते हैं वो कौन-कॉन से Acne Scars होते हैं 2nd part के अंदर मैंने आप लोगों बताया कि 1st type का पोस्ट इंफेलमेटरी erythema उस में आपकी face के उपर Acne remove होने के बाद जो red, pink और purple color के patches रह जाते हैं, sports रह जाते हैं, दाग धब्बे रह जाते हैं, उन्हें हम लोग पोस्ट इंप्रमेटरी आरथिमा कहते हैं second video मैंने आप लोगो ये भी बताया कि इसका treatment आप लोग कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन से cream आप लोग यूज कर सकते हैं, कौन-कौन से cream आप लोग यूज कर सकते हैं, कौन-कौन से acid आपकी skin के लिए अच्छे हैं, कितने टाइम में आप घर में उस problem को treat कर सकते हैं, क्या precautions ले सक तो अगर आप लोग को ऐसा कोई प्रॉब्लम में तो आप लोग इसका सेकंड पार्ट चेक कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट और सेकंड दॉनर पार्ट के लिंक शेयर कर दूँगी, थर्ड जो यह पार्ट है यह है इसके सेकंड डिसकार्ट के उपर जो की है प और लें कि कंगे को किए अगर को आपको ब्रॉब्लम हुआ है तो आप इसको कितने को डाइम में ट्रेट कर सकते हैं, घर में और लें क्काॉं कॉनसे हूआ है, और अगर आप घर में कोई एस्टेट्स यूज़ करते हैं तो कौन कौनस एस्टेट्स सेफ हैं जो कि आप घर में यूज़ कर सकते हैं और किस सरीके से यूज़ करते हैं तो शुरू करते हैं अगर वीडियो लगता है, helpful था, useful था आप लोग को पसंद आता है तो जाने से पहल क्या करता है जब रेटिनोट अपनी स्किन के अंधर करते हैं तो इसका जो मेन काम होता वो स्टाल टानौवर का होता है पी एच को इंप्रूब करने के लिए उसको हलका करने के लिए इसके स्पोर्ट्स को कं करने के लिए अच्छा एसिट्स हैं जो कि में फेस के ऊपर 0.25-0. दूसरी चीज जब आप लोग इसको यूज़ करते हैं तो यापके स्कीन के शैल्स सणॉगर को बढ़ाता है आपके इसकीन के अवाली शैफुलिएट करता है उसको खटाता है ऊपर वाली लेयर अउपके शैलस बनाता है कि अपके नहीं रेकर शैल्स बनाथा है आपके को बन के लिए जो हम लोग बोलते हैं कि skin को exfoliate करने के लिए alpha hydroxy acid में glycolic acid का use कर सकते हैं यहाँ पर अगर हम combination में glycolic acid salicy acid से चाहें तो इन दौनों में से कोई भी acid लेकर अगर अपनी skin को exfoliate करते हैं पील करते हैं तो हमारी जो skin की उपर वाले layer है वो exfoliate होती है glycolic acid के बारे में पहले भी बताए कि glycolic acid के molecules जितने जादा है smalls होते हैं इतने जादा चोटे होते हैं कि वो easily आपकी skin के अंदर penetrate हो जाते हैं अंदर जाकर वो आपके dermis layer को भी clear करते हैं कम percentage से 6-12% में भी इसको यूज कर सकते हैं combination cream जैसे कि जो safe acid होते है azalic acid, kozic acid, glycolic acid या फिल लिकोरिक एक्स्ट्रिक है ना mulberry extract इस तरह की जो भी creams होती हैं आप उन creams का कोई combination cream purchase करें उसमें आप देखें ना कोई steroids हो ना कोई hydroquinone हो किसी भी तरीकिया कोई other acid ना हो जिसके आपको जायन करें बिल्कुल भी ना हो इस तरह की जो combination cream होती है वो आप अपने face के उपर यूज कर सकते हैं यह जो cream होती है जो combination cream होती है कोजिक हुआ, glycoli के विर्हुआ, vitamin C हुआ, यह सारे acids मिलके और आपके skin के जो melanin होते हैं उसको कम करता है आपके जो sports होते हैं black color के उनको reduce करने के कोशिश करता है और आपके जो sports हैं उनको reduce करने के कोशिश करता है यानि के black, kale, bhooray, किसी भी तरीके के अगर dark धब्बे होते हैं इसको reduce होने के जैसे बहुत time लगता है लेकिन अगर आप लोग अपने alternative days में जैसे की retinoids यूज कर रहे हैं, glycoli की यूज कर रहे हैं या फिर कोई भी hydroquinone वगरा यूज कर रहे हैं तो उस बीच अगर आप ल morning routine में इसको add करना चाहते हैं तो तब भी add कर सकते हैं ये melon के prediction को कम करता रोकता आपके जो black color के या brown color के जो भी dark sports होते हैं skin के अंदर ये उनको light करने की कोशिश करता अगर आप लोग मुझ से पूछेंगे कि अगर आप लोग को trinamic serum चूज करना चाहते हैं तो आप कौन से sports melasma का problem है इन सब के बीच तो आप उस condition में भी 3% trinamic use कर सकते हैं P.I.H. को कम करने के लिए alpha arbutine भी बहुत अच्छा acid है जो कि आप यूज कर सकते हैं जैसे कि अभी मैंने cozy glycolic vitamin C या arbutine के साथ एक combination cream आप लोग को बताई थी लेकिन अगर आप ये use नहीं कर रहे हैं तो आपके sports को reduce करता है साथ में अगर आपके face के उपर sun sports है, age sports है, acne के sports है या फिर आपको P.I.E. और P.I.S. दोनों है उस condition में भी आप लोग alpha arbutine यूज कर सकते हैं ये आपके सभी तरह की sports को कम करता है melanin को reduce करता है साथ में आपका जो complexion है उसको भी clear करने की कोशिश करता है P.I.E. के treatment के लिए मैंने आपको vitamin C बताया था, vitamin C को P.I.E. हो या P.I.E.H. हो आप दोनों ही condition में यूज कर सकते हैं, vitamin C के अंदर anti-inflammatory and anti-inflammation properties होती है जो कि face का infection होता है जो acne के बात का infection होता है उसको reduce करता है ये आपकी skin के अंदर नया collagen बनाता है, collagen को boost करता है साथ में अपकी skin को repair करते हैं, healing capacity अपकी skin को clear करता है, texture को smooth करता है, तो अच्छा को comal बनाता है, lighten करता है, आपके sports को reduce करता है, साथ में अगर आपकी skin में oil बनता है यो उसको भी reduce करता है, आपके skin के balance को maintain करके रखता है, आप इसको अपने routine में जो भी creams वगरा यूज कर रहे हैं, आपको acne scars का problem हुई या कोई भी problem है, जब भी आपको treatment लेते हैं, तो उसके साथ sun screen बहुत जादा compulsory है, sun screen क्यों compulsory है, आपकी skin में कोई भी problem है, लेकिन अगर आप लोग retinoids यूज कर रहे हैं, कोजिक acid यूज कर रहे हैं, glycolic alpha hydroxy, beta hydroxy, अगर इस तरीके के आप कोई भी acid अगर आपकी skin में उस टाइम पर acne है, तो acne बढ़ने लगेंगे, अगर acne नहीं है, तो शायद acne होने लगेंगे, जो आपको post-inflammatory arythema है, या फिर post-inflammatory hyperpigmentation है, वो day by day और ज़्यादा strong हो सकता है, और उसको reduce होने में और ज़्यादा time लग सकता है, बहुत बार वो बहुत condition मे irritate भी होने लगता है, तो अपनी skin को protect रखने के लिए at least SPF 50 लगा कर रखें, अगर आप ये सारे acid यूज़ कर रहे हैं, तो sunny screen कमपल सी आप लोग को यूज़ करना है, अगर आप अपने face के लिए post-inflammatory hyperpigmentation में कोई अच्छा face wash चूज़ करना चाते हैं, तो जैसे कि मैंने आपको बता है, आप alpha hydroxy acid में glycolic acid चूज़ कर सकते हैं, या फिर आप salicyc acid का भी चूज़ कर सकते हैं, post-inflammatory hyperpigmentation में कोई भी अच्छा face wash, आज़लिक acid ये भी PIEH के लिए बहुत अच्छा है, जिस तरीके से PIE के लिए अच्छा है, कुछ ऐसे जैसे हैं, जो कि PIE और PIEH त काम करते हैं, आपकी skin को एक्सफुलियेट करता है, अगर आपको sports के साथ, post-inflammatory hyperpigmentation के साथ, कंचिन अगर अच्णे भी हो रहे हैं, तो ये अच्ने को भी रिडियोस करता हैं, और आपके अक्ने को भी कम करता है, साथ में आपकी skin में इंफ्लमेशन हो रहा है, swelling हो रहा है, red अगर आपको अच्छे चीज़ अगर हम हुमिट चीजों की बात करें तो फ्रेश अलोवेरा लीफ इसकी बहुत जादा अच्छी होती है इसमें विटेमिन A होता है C होता है अगर इन सबके साथ अगर आप घर में इसके लिए अगर माइक्रो नीडलिंग करना चाहते हैं कम अमका 0.5 अम का डर्मरोलर यूज करना चाहते हैं वो यूज कर सकते हैं किसी भी कंडिशन में अगर आपको बहुत ज़ादा पोसल्फरमेट्री हाइपर पिग्मिटेशन एक अगर आप डॉक्टर के पास लेना चाहते हैं तो आप लेजर ट्रीटमेंट ले सकते हैं वो लोग आपकी फेस को देखकर दर्म अब्रेशन दे सकते हैं आप लोग को फिर माइक्रो नीडलिंग दे सकते हैं वो आपकी स्कीन के अकॉर्डिंग ही आपको क्यामिकल पील्स व वरना यह स्कीन के अंदर इरिटेशन रेडनेस कर सकता है तो यह था मेरा पोस्ट इंफरमेटर हाइपर पिग्मेंटेशन को लेकर वीडियो यह सारे असेट्स ते जो कि आप यूज कर सकते हैं अपनी स्कीन के ऊपर आल्टरनेटिव डेज में यूज कर सकते हैं कोई इस वाश हो चाहे फिर आपका मॉश्राइजर हो सनस्कीन हो सारी चीजे बहुत अच्छी से चैक करके लिए अगर लगे वीडियो यूसफुल था आप लोग को पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करके जाना इसका जो थर्ड पार्ट है जिसमें आट्रोफिक स्कार्ड्स है उसमें आइस पेक रोलिंग बॉक्सर इसकार्ड्स तीनो डाइपस की स्कार्ड्स का ट्रिट्मेंट मैं आप लोग को इसके जो फोर्थ पार्ट है उसके अंदर शेयर करूँगी थैंक यू